नमस्कार किसान भाइयों, NKY FARMER channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। किसान साथियों, आज के इस वीडियो में बात करूंगा एक ऐसी फसल के बारे में जिसे लगाकर आप मात्र 60 दिन में लाखों में कमाई कर सकते हैं। किसान भाइयों, मैं बात कर रहा हूं moong ki kheti के बारे में। मूंग की खेती करने के बहुत सारे फायदे होते हैं। जैसे ही आपकी सरसों की फसल की कटाई के तुरंत बाद आप मूंग की खेती करते हैं तो मात्र 60 दिन में मूंग की फसल पककर तैयार हो जाती है। इसके बाद आप बाजरा की फसल ले सकते हैं। मूंग की फसल आपके खेतों की उर्वरा शक्ति को भी बढ़ाती है। इससे आपकी अगली फसल जो आप लगाओगे वह फसल भी शानदार पैदावार देगी। कई किसान भाई जानकारी के अभाव के कारण सरसों की फसल लेने के बाद उनके खेत खाली पड़े रहते हैं। बाजरा की बुआई तक के बीच का जो समय होता है उस 3-4 महीने के दौरान खेत खाली पड़े रहते हैं। अगर आप इस बीच के समय में moong ki kheti करते हैं तो जायद की फसल के तौर पर moong ki kheti से कमाई कर सकते हैं। किसान साथियों, क्या आप जानते हैं इस समय मूंग का बाजार भाव सात हज़ार रुपये से लेकर आठ हज़ार रुपये प्रति क्विंटल मूंग का भाव चल रहा है। आप एक एकड़ खेत में आठ से दस हज़ार रुपये की लागत लगाकर सत्तर से पिचहत्तर हज़ार रुपये बड़ी आसानी से कमा सकते हैं। तो किसान साथियों, यह वीडियो हमने सात पॉइंट के आधार पर बनाया है। मूंग की बुआई का सही समय क्या है, मूंग की उन्नत किस्में कौन सी है, खाद प्रबंधन, सिंचाई, बीज की मात्रा, कटाई व उत्पादन। तो किसान भाइयों, जब आप इन सात पॉइंटों को अच्छी तरह से समझ जाएंगे तो आप moong ki kheti से मोटी कमाई कर सकते हैं। तो किसान साथियों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि खेतीबाड़ी से संबंधित नई-नई जानकारी हम देते रहते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। किसान साथियों, सबसे पहले बात करते हैं मूंग की बुआई का सही समय क्या है। तो किसान साथियों, फरवरी के अंतिम सप्ताह से आप मूंग की बुआई शुरू कर सकते हैं और अप्रैल के प्रथम सप्ताह तक कर सकते हैं। किसान साथियों, अब सरसों की कटाई कहीं-कहीं पर शुरू हो चुकी है, कई जगह पर होने वाली है, तो आप सरसों की कटाई के बाद मूंग लगा सकते हैं। किसान साथियों, अब बात करते हैं मूंग की उन्नत किस्मों के बारे में, जिससे आप काफ़ी अच्छी व अधिक पैदावार ले सकते हैं। आप लगा सकते हैं शिखा मूंग, I P M चार सौ दस, अभिमन्यु रत्ना, पूसा विशाल आदि वैरायटियों का आप चुनाव कर सकते हैं। किसान साथियों, अब बात करते हैं एक एकड़ में इसका बीज कितना लगता है। तो किसान साथियों, एक एकड़ में moong ki kheti करने के लिए छः से आठ किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है।
किसान साथियों, अब बात करते हैं मूंग की बुआई करते समय खाद प्रबंधन कैसे करें। तो आपको एक एकड़ खेत में 40 kilo DAP, 20 kilo potash, 15 kilo urea, 5 kilo zinc sulphate, 5 kilo sulphur डाल सकते हैं। इसके अलावा जब आपकी मूंग की फसल में फल फूल बनते समय किसी भी फ्लावर टॉनिक का स्प्रे कर सकते हैं। इससे हमारी मूंग की फसल में फल फूलों की संख्या अधिक हो जाती है। किसान साथियों, अब बात करते हैं मूंग की सिंचाई करने का सही तरीका क्या है। तो किसान साथियों, आपको बता दें, मूंग की फसल मात्र तीन से चार सिंचाइयों में पककर तैयार हो जाती है। पहली सिंचाई हमें बुआई के 25 से 30 दिन पर करनी होती है। इसके बाद 10 से 15 दिन के अंतराल पर इसकी सिंचाई करते रहे। किसान साथियों, सबसे महत्वपूर्ण बात का ध्यान अवश्य रखें, जब आपकी मूंग की फसल में फूल व फल बनते समय सिंचाई का ध्यान अवश्य रखें। इस समय पर खेत में नमी बनाकर रखें, हल्की सिंचाई करते रहे, पानी का जल भराव न होने दें। किसान साथियों, अब बात करते हैं मूंग की कटाई व उत्पादन की। तो किसान साथियों, जब आपकी मूंग की फलियां पिचासी से नब्बे प्रतिशत परिपक्व हो जाए, तब आपकी फलियां भूरे रंग की हो जाए, तब हमें इसकी कटाई करनी चाहिए, क्योंकि फलियां अधिक सूखने पर चटकने लगती है और दाना बिखर जाता है, इससे आपका उत्पादन घट सकता है। बात करें मूंग की पैदावार की, तो एक एकड़ खेत से लगभग आठ से दस क्विंटल मूंग का उत्पादन लिया जा सकता है। तो किसान साथियों, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर अवश्य करें। वीडियो को एक लाइक व चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।